कहिए कैसे हैं आप? आदतें जो हमें हेल्दी बनने से रोकती हैं, unhealthy habits. अब देखिए, जहाँ तो कुछ आदतें ऐसी होती हैं जो हमें हेल्दी बनाती हैं और वहीं कुछ आदतें ऐसी भी होती हैं जो हमें हेल्दी बनने से रोकती हैं, अनहेल्दी बनाती हैं। यानी कई बार कई बार ऐसा देखा जाता है कि हम अपने दुश्मन खुद ही बन जाते हैं। अब है ना हैरानी वाली बात, दूसरे से दुश्मन ही नहीं, अपने दुश्मन, अपनी अपने हाथों से ही अपने पैरों पे कुल्हाड़ी मारना, यानी कि खुद ही ऐसी आदतें अपनाना जो कि हमें अनहेल्दी बनाती जा रही हैं। वैसे देखा जाए तो ऐसी आदतें बहुत सारी हैं, पर मैं आज आपको इसी बारे में सात बातें, जो हमारी सात हैबिट्स होती हैं वो बहुत कॉमनली यूज़ होती हैं और सीधा-सीधा हमें अनहेल्दी बनाने में पूरी हेल्पफुल होती हैं, इसलिए उन चीज़ों का बहुत ध्यान रखना चाहिए। तो मैं एक एक करके बताती हूँ और आप भी देखिएगा कि उन सात आदतों में आप कितना मैच करते हैं, आपकी कितनी आदतें ऐसी हैं जो आपको भी अनहेल्दी बना रही हैं। तो इसमें पहली आदत है कि हम अपनी हाइजीन का ख्याल नहीं रखते, अपनी सफाई का। हम देखिए, यहाँ पे बच्चों की बात नहीं हो रही, बड़ों की बात हो रही है। बड़े भी बड़े भी कितनी बार देखा जाता है, कितनी बार देखा जाता है नहाते नहीं है, नहाना तो दूर की बात, ब्रश भी नहीं करते। जहाँ अपनी स्वच्छता का, शरीर की स्वच्छता का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी होता है, वहीं हम इसको कम्प्लीटली इग्नोर करते हैं। दो दो तीन तीन दिन हो जाएंगे, नहाएंगे नहीं, ब्रश नहीं करेंगे, और भी उससे क्या होता है, इन चीज़ों को ना करके हम नेगेटिव होते जाते हैं। नेगेटिव यानी कि अनहेल्दी। हमें पता है, जानते सब हैं कि रोज़ नहाना चाहिए, ब्रश करना चाहिए, हाथों की सफाई रखनी चाहिए, कहीं बाहर से आए हाथ धो के, कुछ भी जब भी हम आए खाना खाएं हाथ धो के खाना चाहिए, कितनी सारी बातें हैं, पर हम कितना ध्यान रखते हैं। अपने दांत ही नहीं ब्रश करते, और बताइए और क्या करेंगे। जबकि ये चीज़ें बहुत ज़्यादा डायरेक्ट सीधा, देखिए दिन में कितनी बार हम कितना कुछ खाते हैं, तो ये चीज़ें डायरेक्ट इफ़ेक्ट करती है हमें। अंदर की स्वच्छता बहुत ज़रूरी है रखनी, इस चीज़ पे तो बहुत ध्यान देना चाहिए। फिर दूसरी बात खान पान की जैसे चली है, तो खाने पीने पे कंसंट्रेट ही नहीं करते, खाने पीने का तो हम ज़रा भी ध्यान नहीं देते। कैसे कि जैसे मान लीजिए ऑफिस जाना है तो सुबह उठ रहे हैं, भाग दौड़ के जल्दी जल्दी से तैयार हो रहे हैं और बस जो नाश्ता है उसको निगल रहे हैं, चबाना तो बहुत दूर की बात है, निगल रहे हैं बस फटाफट फटाफट किसी तरह से अंदर जाए और भाग रहे हैं। अच्छा, कई बार ये होता है कि स्किप कर दिया, ब्रेकफास्ट स्किप कर दिया, नहीं टाइम ही नहीं है, खाने का टाइम नहीं है, मरने तक की फुर्सत नहीं है, ब्रेकफास्ट तो बहुत दूर की बात है, और भाग रहे हैं। अच्छा, कई बार कुछ लोग, ये तो खैर स्किप करने वाली बात हो गई ना, कुछ लोग क्या करते हैं कि ओवर ईटिंग कर लेते हैं।
इतना खा लेते हैं, इतना खा लेते हैं और उसके बाद बिल्कुल बिल्कुल मतलब दुखी हो जाते हैं, पेट फूल गया, दर्द हो रहा है पेट में, चला नहीं जा रहा, थकावट हो रही है, सुस्ती आ रही है, कुछ काम करने का मन नहीं कर रहा। ये चीज़ें फिर क्या करती हैं हेल्थ के लिए? ये चीज़ें पॉजिटिव थोड़ी ना होती हैं, यही चीज़ें तो होती हैं जो हमें अनहेल्दी बनाती हैं। या तो स्किप कर देना, या बहुत खाना, या बाहर का खाना, जंक खाना, ये चीज़ें बहुत बहुत ज़्यादा नेगेटिव करती हैं हमारे शरीर को, इसलिए बहुत सोच समझ के हमें कदम उठाना चाहिए। इन चीज़ों पर, खाने पीने जैसी चीज़ों पर तो हमें बहुत ध्यान देना चाहिए। और पीने का देख लीजिए कितनी कितना पानी पीते हैं हम, मतलब फालतू की चीज़ें लेंगे हम, जैसे जो होती है ना डब्बा बंद होती है, जो शुगरी चीज़ें होती हैं, जिसमें शुगर कोटेड चीज़ें होती हैं, वो ज़्यादा प्रेफर करते हैं। जबकि जो ताज़ा फल का जूस है, ताज़ी चीज़ें हैं, पानी है, कोकोनट वाटर है, इस तरह की चीज़ें तो हम लेना पसंद ही नहीं करते, जबकि ये चीज़ें बहुत इफ़ेक्ट डालती हैं। और जहाँ पर बहुत ज़्यादा चाय, कॉफ़ी, इस तरह की चीज़ें हमारे शरीर पर नेगेटिव असर डालती हैं। फिर इसमें तीसरी बात आती है हमारी नींद। नींद की पावर को कभी भी अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए। हम बहुत ज़्यादा इस मामले में भी केयरलेस हैं, अरे आएगी तो सो जाएंगे, जबकि नींद नहीं आती ना जब हमें, जिस रात को हमारी नींद एक या दो घंटे के लिए भी डिस्टर्ब हो जाती है ना, सारा दिन बिल्कुल डिस्टर्ब रहता है, सारा दिन कुछ काम करने की इच्छा ही नहीं रहती, एकदम थका थका बुझा बुझा सा रहता है। आप देख लीजिए, जैसे मान लीजिए किसी पार्टी से होके आए हैं और रात को लेट हो गए, जैसे आपकी आदत है रात को साढ़े दस ग्यारह तक सो जाने की, उस दिन आपको दो बज गए, दो तो बज गया, सुबह आँख भी टाइम से खुल गई क्योंकि आपको ऑफिस जाना है, पर ऑफिस में आप एक्टिव ही नहीं फील करेंगे। कई बार होता है जैसे किसी शादी में गए और सारी रात जागना है, अगले दिन तो देख लीजिए आपको होश ही नहीं होता, मतलब जाग ही नहीं सकते आप, जाग ही नहीं सकते, इतना ज़्यादा टायर्ड फील करते हैं। तो ये चीज़ें क्या हैं, नींद की इम्पोर्टेंस को हमें समझना चाहिए और अच्छी नींद लेनी चाहिए, पर्याप्त नींद लेनी चाहिए, ये बहुत ज़रूरी होता है। सोने का टाइम है, टीवी भी चल रहा है, सोने का टाइम है, हम मोबाइल किए जा रहे हैं, मैसेजेस किए जा रहे हैं, चैटिंग किए जा रहे हैं, इस चीज़ को थोड़ा सा अवॉइड करना चाहिए। ये हमारी हेल्थ के लिए अच्छा है। जो मैं स्टार्टिंग में बोल रही थी ना, हम अपने दुश्मन बन जाते हैं, इस तरह से बन जाते हैं हम अपने दुश्मन। फिर इसमें फोर्थ पॉइंट आता है कि सिटिंग, बहुत ज़्यादा बैठना। आप चाहे ऑफिस में ले लीजिए, ऑफिस में जैसे कंप्यूटर के आगे बैठे हैं तो बैठे हैं तो बैठे हैं तो बैठे हैं तो बैठे हैं, मतलब तीन तीन चार चार पाँच पाँच घंटे कॉन्टिन्यूस सिटिंग। या फिर एक लेडी हैं, वो घर पे रहती हैं, सारा काम निपटा लिया, उसके बाद दो घंटे तीन घंटे साढ़े तीन घंटे चार घंटे टीवी के आगे बैठ गए, बस यहीं पे अपना खाना खा रहे हैं, यहीं पे अपना फ़ोन रखा हुआ है, चलना नहीं होता। जबकि बहुत ज़रूरी है कि चले फिरे। चले फिरे का क्या मतलब है कि बॉडी की एग्जर्शन कराते रहे, एग्जर्ट कराइए बॉडी को।
जितना चलेंगे फिरेंगे उतना ही अच्छा रहेगा। मसल्स वगैरह हमारे मतलब शरीर में जो है ब्लड का प्रवाह अच्छी तरह रहता है और हम बैठे रह के बैठे रह के ना ये कहीं ना कहीं हमें अनहेल्दी बनाता है। तो बहुत ज़रूरी है कि हमें थोड़ा सा हिलना डुलना भी चाहिए। बहुत ज़्यादा लंबी सिटिंग ये चीज़ भी नुकसान देती है। हम जैसे मान लीजिए घर पे हैं और पास वाली दुकान पे जाना है तो हम वेट करेंगे कि चलो गाड़ी आएगी, गाड़ी में बैठ के चले जाएंगे। या हम जिस बिल्डिंग में रहते हैं, जिस माले में रहते हैं, हम जैसे थर्ड फ्लोर पे रहते हैं या फोर्थ फ्लोर पे रहते हैं, तो हमें कोशिश क्या करनी चाहिए, लिफ्ट की कि सीढ़ियों की? हमें सीढ़ियों की कोशिश करनी चाहिए। उससे क्या है कि हमारे थोड़े से ना एक्टिवनेस रहेगी, नहीं तो ज़मीन पे खड़े हुए फिर सीधा लिफ्ट में खड़े हुए, एक बटन ही दबाया फिर पहुंच गए, फिर वहाँ जाके अपने घर के आगे ही सीधा पहुंचेंगे ना, घर के आगे पहुंच के फिर बैठ गए। तो ये चीज़ कहीं ना कहीं हमें अनहेल्दी बना रही है। फिर इसमें पांचवा पॉइंट आता है बहाने बनाना। बहाने बनाना, एक्सक्यूजेस बनाना, ये तो बहुत बहुत ही ज़्यादा कॉमन है और देखने में बहुत बहुत ज़्यादा आता है। जैसे मान लीजिए एक आदमी है, उसको ये पता है कि मेरा वेट गेन हो रहा है या मुझे बहुत ज़रूरत है एक्सरसाइज करने की, कसरत की। उसके दोस्त उसको सजेस्ट करते हैं कि वॉक किया कर, बाहर निकला कर, शाम को बाहर घूमने जाया कर। काम ही है, इतना काम है, समय कहाँ है, मरने तक की फुर्सत नहीं है, मैं घूमने कैसे चला जाऊं। डाइटिंग की बात को भी क्लियरली कि चलो हाँ देखूंगा, मुझे भी लग रहा है पर अगले महीने से देखूंगा या दो महीने बाद देखूंगा, बस ये ये चीज़ निमट जाए, बस ये ऑफिस में ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है ये निकल जाए। या लेडीज़ बोलेंगी कि बस हाँ बच्चों के एक बार एग्ज़ाम्स निमट जाए फिर मैं घूमने का बनाऊंगी। ना घूमना होता है ना डाइटिंग होती है, कुछ भी नहीं होता, बहाने ही बहाने तैयार रहते हैं। क्योंकि जो आज नहीं कर सकते ना वो कल भी नहीं कर सकते, ये चीज़ तो बिल्कुल ही पक्की है। जो बहाने बनाते हैं क्या उनके लिए क्या गारंटी है कि दो महीने बाद, तीन महीने बाद हम उसको छोड़ देंगे या हम घूमने जाएंगे या हम कंट्रोल रखेंगे, कुछ नहीं है। अगर आज करना है तो आज, नहीं तो फिर वो नहीं कर सकते। फिर इसमें छठा पॉइंट आता है कि हमारी नेचर, हमारी नेचर जैसे मान लीजिए हम बहुत स्ट्रेस लेते हैं, बात बात पर टेंशन तनाव को सिर पे बिठा के रखते हैं, उसका पूरी तरह से स्वागत करते हैं कि हाँ आप बैठो, हमारे सिर पे बैठो, कहीं जाना मत, उसको जाने भी नहीं देते। पास्ट के बारे में सोचे जाएंगे, जो चीज़ हो चुकी उसके बारे में सोच सोच के हैरान परेशान हुए जाएंगे, और फ्यूचर का, फ्यूचर का क्या होगा, कैसे होगा, पास्ट में तो ये हो गया, अब क्या होगा, आने वाले समय में क्या होगा, और जो प्रेजेंट है उसको ख़राब कर रहे हैं, उसकी वैल्यू नहीं समझ रहे, पास्ट के बारे में सोच रहे हैं, फ्यूचर के बारे में सोच रहे हैं, और जो आज है उसके बारे में सोच ही नहीं रहे, उसके ऊपर ध्यान ही नहीं दे रहे। अब बताइए कैसे बात बनेगी।
तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि जो स्ट्रेस है, टेंशन है, उसको दूर करके खुश रहने की कोशिश, खुश रहना, पॉजिटिव रहना, पॉजिटिव खुद को रखना, इस चीज़ पर ध्यान देने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। फिर इसमें सातवां पॉइंट आता है, बहुत ज़्यादा समय, बहुत ज़्यादा समय स्क्रीन देखने में लगाना। स्क्रीन सीधा सीधा मतलब है, या तो आप मोबाइल कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा स्क्रीन ही देख रहे हैं ना, उसमें उसमें चाहे आपने व्हाट्सअप देखना है, चाहे आपने मैसेजेस करने हैं, चैटिंग करना है, चाहे फेसबुक देखना है, चाहे सोशल मीडिया की अलग चीज़ें देखनी है, वो बहुत ज़्यादा टाइम, बहुत ज़्यादा टाइम उसको देखने में लगाते हैं। रात हो गई, देर रात हो गई, सुबह उठ के सबसे पहले वो ही करना है, आसपास कोई आपसे बात कर रहा है, कोई उसका जवाब नहीं। इसका क्या मतलब हुआ? आप क्या सोचते हैं कि इस तरह से 24 घंटे देखते रहेंगे तो क्या आप हेल्दी रहेंगे? आपकी तबीयत ठीक रहेगी? आपकी तबीयत भी नहीं ठीक रहेगी, प्लस आपके जो आसपास के रिश्तेदार हैं, आपके जो अपने हैं, वो भी नाराज़ हो जाएंगे कि आप तो ध्यान ही नहीं देते हमारी तरफ। पूरा टाइम स्क्रीन पे, पूरा टाइम स्क्रीन पे, इधर जिस कंप्यूटर है, लैपटॉप है, मोबाइल है, ये थोड़ी देर, थोड़ी देर बहुत ज़रूरी है इसको बंद करके रखना, अपने आसपास के रिश्तों को देखना, आसपास के रिश्तों को संभालना। तो ये है सात आदतें जो हमें अनहेल्दी बनाती हैं। अब आप ये देखिए कि 1 2 3 4 5 6 7 में से कितनी आदतें ऐसी हैं जो कि आपसे मिलती जुलती हैं, जिनको आपको भी लगता है, जिनको सुनकर कि हाँ कहीं ना कहीं मैं भी इसमें इन्वॉल्व तो नहीं हूँ, कहीं ना कहीं ये मेरे ऊपर भी हावी तो नहीं है। तो ज़रूर सोचिएगा। वैसे एक बात तो मैं ज़रूर कहना चाहूँगी, हम अपने स्वास्थ्य के खुद ही लेखक हैं, हम अपने स्वास्थ्य के, अपनी हेल्थ के खुद ही लेखक हैं। अगर हमारे पास अच्छी सेहत है, अगर हमारे पास अच्छा स्वास्थ्य है तो हमारे पास उम्मीद है, और अगर हमारे पास उम्मीद है तो हमारे पास सब कुछ है। ज़रूर सोचेगा इस बारे में। और आपके क्या कमेंट्स हैं इस बारे में कि हमारी जो Unhealthy habits होती है, कितना ज़रूरी है उनको पकड़ के रखना, जकड़ के रखना या उनको दूर कर देना। आपकी क्या राय है, आपकी क्या सोच है, आपके कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहेगा। तो कल फिर मिलूंगी, तब तक स्माइल भी रखिए और पॉजिटिव रहिए और पॉजिटिव सोचिए। और हाँ, अगर आपने मेरा ये यूट्यूब वाला चैनल सब्सक्राइब कर लिया तो आपका बहुत बहुत और बहुत सारा धन्यवाद। नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा। और सब्सक्राइब करने के साथ साथ ना इसमें एक जो बेल का बटन है ये भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी जैसे मैं कोई वीडियो अपलोड करती हूँ आपके पास नोटिफिकेशन या मैसेज आ जाए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, आपको लगता है कि हाँ किसी की और भी ऐसी Unhealthy habits हैं, उनके ये काम आ सकता है, तो प्लीज़ आप इसको शेयर भी कर लीजिएगा। ठीक, बाय।